I want to thank studyiq.
I would like to thank studyiq team.
Big round of applause to the team, management and staff of studyiq.
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों भारत के दो शहरों को जैसा कि आपको पता होगा UNESCO लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है। एक है Gwalior, दूसरा है Kozhikode केरला के अंदर। यहां पर आप देख सकते हैं Gwalior Kozhikode join UNESCO creative cities network. तो ये होता क्या है एग्जैक्टली और इससे क्या फायदा होगा और खास बात क्या है, मतलब आखिरकार क्यों Gwalior और Kozhikode को इस लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं, एक ऐसा बैच चाहते हैं जिसके अंदर प्रीलिम्स मेंस इंटरव्यू पूरी आपको तैयारी कराई जाए, इसके अलावा पर्सनल मेंटरशिप आपको मिले, लाइव क्लासेस, ये सब कुछ आपको मिलेगा। दोस्तों हमारे तीन लाइव बैच स्टार्ट हो रहे हैं, that is Hindi में जो कि टेंथ नवंबर से, इंग्लिश बैच फिफ्टींथ नवंबर से और इंग्लिश बैच सेवनटीन्थ नवंबर से। जो भी आपको चाहिए सबसे कम दाम पर, तो यूज करिए कोड ANKITLIVE. कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाइए और ये कोड इस्तेमाल करने से आपको मैक्सिमम discount मिल जाएगा, चाहे आपको कोई भी बैच लेना हो। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए जैसा मैं आपको कह रहा था कि भारत के दो शहर, एक है आपका केरला के अंदर Kozhikode, उसको UNESCO की क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क जिसको यूसीसीएन कहा जाता है उनको शामिल किया गया, और मध्य प्रदेश का जो Gwalior है उसको भी इसके अंदर शामिल किया गया। और मैं आपको बता दूं पूरे दुनिया से 55 नए शहरों को इस लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है, जिसमें से दो शहर भारत के हैं। तो टोटल जो नेटवर्क है ना पूरे दुनिया में सिटीज का इस लिस्ट के अंदर, वो हो जाता है 350। मैं आपको बताऊंगा इसके बारे में और, लेकिन ये जो सिटीज है मैं आपको बता दूं ये रिप्रेजेंट करते हैं क्रिएटिव फील्ड्स को। बेसिकली UNESCO क्या करता है, उन्होंने सात अलग अलग यहां पर जो फील्ड्स हैं वो डिस्क्राइब किए हुए हैं, जैसे कि क्राफ्ट्स एंड फोक आर्ट्स हो गया, डिजाइन हो गया, फिल्म हो गया, गैस्ट्रोनॉमी हो गया। गैस्ट्रोनॉमी बेसिकली आपका फूड वगैरह से रिलेटेड होता है, फिर लिटरेचर है, मीडिया आर्ट्स है, म्यूजिक है। मतलब इन कैटेगरीज के अंदर यहां पर जो सिटीज हैं उनको ये जो पर्टिकुलर लिस्ट है उसके अंदर शामिल किया जाता है। और जहां तक Kozhikode का बात है, मैं आपको बता दूं it was included in literature category, और जो Gwalior है उसको म्यूजिक कैटेगरी के अंदर लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि UNESCO की क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क का मतलब क्या है, what is UCCN। देखो ये बेसिकली 2004 में क्रिएट किया गया था और इसका मेन पर्पस था to promote cooperation among cities. जो शहर हैं अलग-अलग उनमें आपस में कॉपरेशन हो और उनकी जो क्रिएटिविटी है उसको अच्छे से आइडेंटिफाई करें और उसको सस्टेन रख सकें। मतलब कि मान लो कोई शहर किसी पर्टिकुलर चीज के लिए जाना जाता है, वाराणसी किसी चीज के लिए जाना जाता है, कश्मीर में श्रीनगर कोई और चीज के लिए जाना जाता है, तो उनकी जो क्रिएटिविटी है ना बेसिकली वो अपने आप में उनका एक बेस बन जाए और उसी के स्तर पर उनका जो अर्बन डेवलपमेंट है वो भी सस्टेनेबल हो। और जैसा मैं आपको कह रहा था कि इस समय टोटल जो है ये 55 शहरों को ऐड किया गया है, इसकी वजह से टोटल नंबर 350 सिटीज का हो गया है और ये आपको लगभग 100 देशों में देखने को मिलेंगे। और यहां पर कुछ जो सिटीज हैं जैसे कि फॉर एग्जांपल, अ, बुखारा हो गया, that is included for craft and folk art हो गया। काठमांडू नेपाल के अंदर उसको फिल्म कैटेगरी के अंदर ऐड किया गया है। वैसे ही रियो डी जेनेरियो इसको लिटरेचर कैटेगरी के अंदर इंक्लूड किया गया है। और ये जो नेटवर्क है इसका मेन एम यही होता है, यहां पर जो क्रिएटिव, सोशल और इकोनॉमिक पोटेंशियल है उन पर्टिकुलर कल्चरल इंडस्ट्रीज का, उसको ज्यादा से ज्यादा यूटिलाइज किया जाए ताकि इससे शहरों को फायदा हो। और ऑब्वियस सी बात है, अगर मान लो आपको पता रहेगा कि ये, ये पर्टिकुलर शहर यूनेस्को की लिस्ट में है, इस पर्टिकुलर फील्ड में है, तो लोग और ज्यादा वहां पर जाना चाहेंगे, उसके बारे में जानना चाहेंगे और वहां से जो टैलेंट है, जैसे म्यूजिक हो गया, तो उससे रिलेटेड जो टैलेंट है वो और ज्यादा सामने निकल कर आएगा, right. And it was launch to promote UNESCO का जो मेन गोल है ना, उसको प्रमोट करने के लिए भी किया गया। यूनेस्को का फुल फॉर्म आप सबको पता होगा, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. तो कहीं ना कहीं उसका जो एक मेन गोल है कल्चरल डाइवर्सिटी का, और इसके साथ साथ दुनिया भर में जो अलग अलग थ्रेट हो रहे हैं उसको यहां पर कहीं ना कहीं हटाया जाए, जैसे climate change, rising inequality, rapid urbanisation, उन सब का जो थ्रेट है कहीं ना कहीं उससे हम निपट सकें। और साथ ही साथ ये जो, अ, यूसीसीएन है, basically it encourages culture of creativity in urban planning and solutions to urban problems. तो शहरों के बारे में आई होप कि अब आपको समझ में आ गया होगा। तो यहां पर उन शहरों की खासियत क्या है उसको यूटिलाइज करते हुए उसका अर्बन डेवलपमेंट हो सके, ये मेन मकसद होता है। अब जहां तक इंडियन सिटीज की बात है तो कितने शहर हैं भारत के इस नेटवर्क के अंदर, मैं आपको बता दूं इन 350 सिटीज में पूरे दुनिया के अंदर इसमें से 8 सिटीज भारत के हैं। जी हां, 8 शहर भारत के हैं। दो तो ये आपका इंक्लूड हो गया है जो मैंने आपको बताया Gwalior और Kozhikode, लेकिन बाकी के 6 आप देख सकते हो। 2021 में श्रीनगर को ऐड किया गया था for craft and folk art category के अंदर। फिर 2019 में आपका, उसके पहले आप देखोगे तो मुंबई को फिल्म कैटेगरी में, ऑब्वियस सी बात है हम सब जानते हैं। फिर 2019 में हैदराबाद को गैस्ट्रोनॉमी से रिलेटेड, खाने पीने से रिलेटेड एक्चुअली, और इसके अलावा 2017 में उसके पहले आप देखेंगे तो चेन्नई को ऐड किया गया था म्यूजिक कैटेगरी में, जयपुर को क्राफ्ट एंड फोक आर्ट्स 2015 में किया गया था, वाराणसी को किया गया था creative city of music category in 2015। ठीक है, अब मैं एक एक करके ये जो दोनों शहर ऐड किए गए हैं, Kozhikode को क्यों किया गया और Gwalior को क्यों किया गया, देखिए वो मैं आपको बताता हूं। Kozhikode की अगर हम सबसे पहले बात करें, आपको पता है केरला का नदर्न पार्ट में आपको देखने को मिलेगा, यहां पर पोर्ट भी है, Kozhikode पोर्ट बेसिकली, कैलिकट आपने सुना होगा राइट, उस इसी को पहले कहते थे कैलिकट। तो ये जो Kozhikode है, it is home to many prominent personalities of the state literary and cultural world. तो लिटरेचर से रिलेटेड यहां पर बहुत कुछ आपको बड़े-बड़े लाइब्रेरीज देखने को मिलेंगे, बहुत सारे जो प्रसिद्ध लोग हैं वो इस शहर से निकल कर आए हैं। यहां पर इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, देश की लीडिंग मीडिया हाउसेस के जो हेडक्वार्टर हैं वो भी यहाँ पर हैं। कई सारे जो बैनर्स पब्लिश किए जाते हैं हंड्रेड्स ऑफ वहां पर आपको देखने को मिलेंगे। लाइब्रेरीज जैसा मैंने आपको बताया जो लिटरेरी ट्रेडिशंस को रिप्रेजेंट करते हैं वो वहां पर देखने को मिलता है। पहला Malayalam novel that is Kundalatha, वो भी आपका हुआ था 1987 में Kozhikode के अंदर, और इसको ऑथर किया गया था, लिखा गया था भाई अप्पू नेदुनगड़ी के द्वारा, ठीक है। और इसके अलावा भी कई सारे राइटर्स यहां से निकल के आते हैं, इन सभी के नाम आप यहां पर देख सकते हैं जिन्होंने Kozhikode को एक तरह से फेमस किया है। एंड ये जो शहर मैं आपको बता दूं, पिछले हाफ सेंचुरी, पिछले 50 साल में आप देखोगे तो कई सारे जो फिल्म्स हैं वो इस शहर से निकल कर आए हैं, जो थिएटर प्रोफेशनल्स हैं वो भी यहां से निकल कर आए हैं। तो काफी जाना जाता है लिटरेचर के तौर पर, इसी की वजह से इसको यहां पर यूनेस्को के लिस्ट में शामिल किया गया। जहां तक Gwalior की बात है तो देखिए अगेन यहां पर काफी फैसिनेटिंग आपको चीज देखने को मिलेगी। Gwalior को इसमें यहां पर म्यूजिक कैटेगरी में रखा गया, क्योंकि मैं आपको बता दूं Gwalior जो शहर है दोस्तों, it is rich music legacy से निकल कर आता है। जो Gwalior घराना आपने सुना होगा, ठीक है, आ, वो, वो वहां से निकल कर आता है, और it is considered the premier and oldest gharana music in the sphere of khayal singing. जो ख्याल राग होता है ना, आ, उसका जो, जो सबसे ओल्डेस्ट है आपका घराना, वो आपका Gwalior घराना है। पूरे नॉर्थ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक में अगर आप देखोगे, I am sure कि UPSC की तैयारी में आपने जो कल्चर वगैरह से रिलेटेड जब आप पढ़ाई करते हो तो इसके बारे में ही पढ़ते होंगे, राइट। सो जितने भी इनफैक्ट पूरे अगर आप देखोगे नॉर्थ इंडिया का जो क्लासिकल म्यूजिक है उसमें जो जितने घरानास निकल कर आए हैं ना, वो एक्चुअली Gwalior घराना से ही निकल कर आया है। और इसी की वजह से Gwalior घराना को most ancient and origin of khayal raga कहा जाता है, ठीक है। एंड ये अगेन आप देख सकते हो, ये मध्य प्रदेश के अगेन ये नदन साइड में यहाँ पर Gwalior आपको देखने को मिलेगा। और Gwalior घराना म्यूजिक बेसिकली बताया जाता है कि ये काफी थ्राइव किया है अंडर जो रॉयल फैमिलीज रही है ना पहले की Gwalior की, जैसे राजा मानसिंह हो गए और फिर जो सिंधियाज आए, जैसे कि ज्योतिरादित्य सिंधिया, वो इसी यहाँ से आते हैं, राइट, रॉयल फैमिली से। तो इन उन्होंने ज्योतिरादित्य सिंधिया जो कि यूनियन सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं, उन्होंने जून में यहाँ पर लिखा था, रिक्वेस्ट किया था भारत सरकार से कि आप इसको प्लीज यूनेस्को की लिस्ट में ऐड कराने की कोशिश करिए। इनफैक्ट आपने तानसेन के बारे में तो सुना ही होगा, राइट, जो कि जो अकबर के कोर्ट में नाइन ज्वेल्स में से आते थे, नवरत्नाज में से आते थे, उनका जन्म भी Gwalior शहर से बस 45 किलोमीटर दूर एक गांव है दैट इज बिहार, वहां पर हुआ था तानसेन, तो वो भी वहीं से बिलोंग करते हैं। एंड जहां तक अगर हम यूसीसीएन जो यूनेस्को की क्रिएटिव सिटीज नेटवर्क के अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात करें कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्यों है, मतलब कि क्यों सिटीज को इसके अंदर इंक्लूड किया जाता है, तो इसका मेन मकसद यही है कि जो मेंबर सिटीज होंगे ना जिनको इंक्लूड किया जाए, जैसे मान लो अभी 350 सिटीज हो गए, वो आपस में मिलेंगे, अपने जो क्रिएटिव एक्सपीरियंसेस हैं उनको आपस में शेयर करेंगे। यहाँ पर जो पब्लिक है, प्राइवेट सेक्टर है, सिविल सोसाइटी है, उनके साथ पार्टनरशिप किया जाएगा ताकि अर्बन डेवलपमेंट हो। इसका मेन अगेन मकसद यही है कि इनोवेशन और क्रिएटिविटी को ज़्यादा से ज़्यादा लाया जाए ताकि वहां से जो जो पर्टिकुलर पर्सन्स हैं, जो इनोवेटर्स हैं, जो प्रोफेशनल्स हैं, वो वहां से निकल कर आ सकें। And these cities have to achieve the UN agenda of sustainable development. United Nations का जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट का एजेंडा है वो भी इनको अचीव करना होता है। और इसी की वजह से एक्शन क्या लिया जाता है, देखो यहाँ पर सिटी के लेवल पर एक्शन लिया जाता है और इंटरनेशनल लेवल पर। सिटी के लेवल पर बेसिकली आपस में जो बेस्ट प्रैक्टिसेज हैं वो शेयर किए जाते हैं और इंटरनेशनल लेवल पर भी ये आपस में मिलते हैं। और एक्सचेंज प्रोग्राम्स होता है, रिसर्च एंड इवैल्यूएशंस होता है कि उस शहर ने क्या किया। जैसे कि मान लो UNESCO ने Gwalior और Kozhikode को ये लिस्ट के अंदर इंक्लूड किया, अब इनकी जिम्मेदारी हो जाएगी कि इन्होंने क्या क्या काम किया है उसके बारे में सबमिट करना होगा कि उस शहर को और प्रमोट करने के लिए उस पर्टिकुलर फील्ड में इन शहरों ने क्या किया है। और इसी की वजह से क्या होता है कि यहाँ पर एनुअल कॉन्फ्रेंस होता है। जी हाँ, एनुअल कॉन्फ्रेंस होता है मेयर्स का, बाकी सारे स्टेक होल्डर्स का उस पर्टिकुलर शहर के, वो आपस में हर साल मिलते हैं। एंड इसका मेन ऑब्जेक्टिव अगेन कॉन्फ्रेंस का यही है कि जो पॉलिसीज और एक्टिविटीज हैं उसका एक्सचेंज प्रोग्राम एक तरह से हो सके। एंड मैं आपको बता दूं पिछला जो कॉन्फ्रेंस हुआ था वो हुआ था ब्राजील के सैंटोस में, और इस साल जो है वो आपका इस्तांबुल में हुआ है, ये वाला जो साल है। और अगले साल ये अगेन पोर्चुगल में आपको देखने को मिलेगा, 2024 जुलाई के महीने में ये होने वाला है, ठीक है। तो ये एनुअल कॉन्फ्रेंस होता है। अल्टीमेटली कंक्लूजन क्या निकलता है, देखो यहां पर जो भी शहर हैं, जो मेंबर सिटीज हैं, उनको हर चार साल में, फोर इयर्स में यहां पर अपना रिपोर्ट सबमिट करना होता है, मेंबरशिप मॉनिटरिंग रिपोर्ट, कि उस शहर ने क्या किया, कैसे किया, और साथ ही साथ उनको ब्यौरा देना होता है कि अगले चार साल में वो क्या करने वाले हैं, उन्होंने क्या सीखा और वो कैसे अर्बन डेवलपमेंट को प्रमोट करेंगे। तो इससे काफ़ी फायदा होता है और, और एक तरह से रिकॉग्निशन मिलता है, टूरिज्म बढ़ेगा, काफ़ी कुछ। आई होप कि आपको इस वीडियो के माध्यम से जानने को मिल गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि एक्चुअली कुछ समय पहले UNESCO ने सजेस्ट किया था कि वो एक शहर को world heritage centre in danger के लिस्ट में शामिल करने वाले हैं, डेंजर के लिस्ट में। जी हाँ, आ, क्योंकि क्लाइमेट चेंज और बाकी चीज़ों की वजह से उसमें काफ़ी ज़्यादा खतरा हो रहा है उस शहर को। तो आपको बताना है वो कौन सा शहर है जो कि UNESCO कह रहा था। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code ANKITLIVE to get maximum discount on any batch you want, ठीक है। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।